हेलो एवरीवन, आज आप लोग के सामने एक न्यू टॉपिक लेके आया हूँ जो कि आपका लिनक्स लिनक्स कमांड के ऊपर और उसका एग्जांपल हम लोग डिस्कस करेंगे। हम लोग ने इससे पहले तो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में जाना था और यहाँ पर आज हम लोग जानेंगे कि लिनक्स में जो कमांड्स यूज़ होते हैं वो कमांड कैसे यूज़ करना है और कैसे टाइप करना है और then यहाँ पर उसके एग्जाम्पल भी हम लोग देखेंगे। चलिए हम लोग आज स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं। तो यहाँ पर ये लिनक्स जो Basic जो linux command है विथ example मैंने यहाँ पर दिया है कि और यहाँ पर फाइल मैनेजमेंट सिस्टम की फाइल को मैनेज कैसे करते हैं वो भी यहाँ पर मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है कि कमांड क्या करता है। आप ये एक प्रोग्राम है जो कि आप प्रोग्राम कोडिंग भी उसके साथ थ्रू कर सकते हैं या फिर उसको एग्जीक्यूट कैसे करना है। कोई भी काम अगर हमें अगर लिखना है या फिर हमें अगर रन कराना है तो हम लोग कमांड के थ्रू हम लोग रन करवा सकते हैं। तो ये लिनक्स की कुछ Basic commands यहाँ पर आप लोग के सामने रख रहा हूँ जो कि आप लोग जिसके थ्रू आप लोग लिनक्स को बेहतर तरीके से यूज़ कर पाएंगे, आशा करता हूँ। आगे नेक्स्ट देखते हैं। पहला जो ये जो linux command है आप लोग उसके लिए एक कमांड आप लोग लिख लीजिए। जो पहला जो कम, वो कमांड है आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा ये चीज़, control plus alt plus T. Control alt और टी, कंट्रोल ऑल्ट टी एक साथ अगर आप लोग प्रेस करेंगे तो आप लोग का एक लिनक्स की टर्मिनल खुलेगी, जिस टर्मिनल के अंदर आप लोग ये सारे कमांड को आप लोग रन करा के देख सकते हैं। ठीक है, आप लोग ये जो कमांड्स है ये अपने मोबाइल पे भी आप लोग ये कर सकते हैं। जो आपके लिनक्स टर्मिनक्स टर्मिनेक्स बोल के टर्मेक्स बोल के एक एप्लीकेशन आती है जो कि एंड्रॉयड प्ले स्टोर में ऑल्सो अवेलेबल है। वहाँ पर आप जाके वहाँ से भी डाउनलोड करने के बाद ये सारे कमांड को आप रन करा के देख सकते हैं कि कैसे ये सारे कमांड काम करते हैं। तो पहला जो ये कमांड है वो है L S command. L S command का काम क्या है, वो ये सारे आपके जितने भी डायरेक्टरीज है आपके लिनक्स में वो आपकी शो करती है। तो ऐसे ये जो आप पहला जो कंट्रोल ऑल्ट टी अगर आप लोग प्रेस करेंगे, आप जब भी लिनक्स का आप लोग ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करेंगे तो आपकी टर्मिनल खुलेगी ऐसी, तो वहाँ पर आपको ऐसे आपको दिखेगा वहाँ पर। तो ये जो डॉलर, इसे डॉलर साइन कहते हैं। डॉलर साइन के बाद आपको ये कमांड लिखना है और कुछ नहीं। अगर और ये जो आपकी लिनक्स की जितने भी कमांड्स है ये केस सेंसिटिव होता है। अगर वो छोटे में आपको दिख रही है कि अगर छोटा है वो, तो आपको छोटे में ही आपको लिखना है। ठीक है, आगे देखते हैं यहाँ पर कि एल एस कमांड अगर लिखते हैं तो फिर आप लोग को जो यहाँ पर आप लोग को जो example आपको दिखेंगे या फिर आपको जो शो होगा वो क्या शो होगा। पहला तो आप डेस्कटॉप शो होगा या डाउनलोड शो होगा, जितने भी लिस्ट ऑफ आपके कंप्यूटर में फाइल्स है वो चीज़ आपको ये दिखा दिखाता है इस कमांड के थ्रू। ठीक है, यहाँ पर आपको डायरेक्टरीज आपको दिखेगा, जो ब्लू फाइल ब्लू कलर का फाइल है, ये जितने भी ब्लू है ये आपकी डायरेक्टरीज है, ये डायरेक्टरी, इसे हम लोग डायरेक्टरीज कहते हैं। इसके बाद आती है फा, फाइल्स आती है जो कि वाइट में दिख रही है, ये जितने भी है ये फाइल्स है। डॉट डेस्कटॉप जो है example डॉट डेस्कटॉप ये आपकी फाइल है। और यही चीज़ सेम कलर में जो रहती है डिफरेंट यहाँ पर कलर्स यहाँ पर लिनक्स में दिखती है आपको। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
सपोज कि हम लोग कोई म्यूज़िक फोल्डर है और उसकी सब डायरेक्टरीज है, वो इसे ये ये जो है इसे सब डायरेक्टरी बोलते हैं। ये जो इंग्लिश ये ये भी एक सब डायरेक्टरी इसके अंदर ये रहती है। और ये जो जैसे रॉक फोल्डर किया, ये एक कंटेनिंग है जो फोल्ड कंटेंट फोल्डर है, जो जिस फोल्डर के अंदर ये आपकी गाना रखा हुआ है, ये जो M P three dot file है, ये सब डायरेक्ट, इसे सब डायरेक्टरी कहते हैं। और सब डायरेक्टरी के अंदर म्यूज़िक में हम लोग एक म्यूज़िक फाइल रखे हुए हैं। सपोज एक म्यूज़िक फोल्डर ले लिए और सब डायरेक्टरी है, उसके अंदर एक सब डायरेक्टरी होगी जहाँ पर आपकी उस, उसका नाम होगा कि कौन से टाइप की वो गाना है, और देन उसकी यहाँ पर म्यूज़िक फाइल होती है। तो ये, ये आपकी सब डायरेक्टरी इसे कहते हैं, ठीक है। इसके बाद चलते हैं जो, इसके बाद दूसरी कमांड पे चलते हैं जो कि है L S minus of R. L S minus of R जो होता है ये सब डायरेक्टरीज होता है, इससे सब डायरेक्टरीज शो होता है। L S minus of R अगर आप लोग अगर टाइप करते हैं, यहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर L S space minus of R, ये चीज़ अगर आप लोग को ये सेम टू सेम लिखना है, अगर आप लोग दूसरा कुछ लिखते हैं तो आप लोग को एरर आ सकता है और आप लोग को एरर शो करेगा फिर। तो यहाँ पर आप लोग ये ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर जो भी कमांड मैंने यहाँ पर आप लोग को दिखा रहा हूँ, या फिर आप लोग को अगर नेक्स्ट अगर कोई कमांड की अगर लिस्ट अगर चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं आप लोग को कमांड की जो फाइल लिस्ट है वो आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा। आफ्टर देन यहाँ पर देखते हैं कि अगर L S minus of R अगर यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको क्या शो करती है, ये देखिए ये सारी चीज़ें आपको फाइल शो करेंगी, जिनमें से देखिए डॉट स्लैश करके ये जो म्यूज़िक है, फिर इंग्लिश है, फिर यहाँ पर देख रहे हैं रॉक है, ट्रांस है, फिर यहाँ पर म्यूजिक के अंदर आपको test dot M P three है, ये जो चीज़ें हैं ये सब डायरेक्टरीज है। तो L S minus of R से आपको क्या दिखेगा, सब डायरेक्टरीज। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, to show all the files not only directories but also sub directories. मतलब यहाँ पर आपको फाइल भी दिखेगा, साथ में आपकी सब डायरेक्टरीज उसके अंदर की जितने फाइल भी है वो भी आपको दिखेंगे इस कमांड के थ्रू। आशा करता हूँ ये चीज़ समझ में आएगा। नेक्स्ट कमांड की ओर चलते हैं। नेक्स्ट कमांड में है आपका L S minus of R जो आपको बताया। अगर इफ यहाँ पर आपको एरर आती है, अगर इस कमांड में आपको आपके कंप्यूटर में अगर एरर आती है तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि है L S minus of A L. ये भी आपको डिटेल इंफॉर्मेशन देती है आपके जितने भी फाइल्स है उसके बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या क्या वो चीज़ें आपको परमिशन यहाँ पर देती है। पहला तो जैसा है आपके hard link of the file, जो आपकी फाइल की जो हार्ड लिंक है वो आपको दिखेगा। ऑनर और क्रिएटर ऑफ द फाइल, ये जो कौन उसको क्रिएट किया है वो आपको दिखेगा। ग्रुप ओनर जो होता है, लिनक्स में ग्रुप ओनर होता है, वो आपको दिखेंगे कि ये इसका ग्रुप ओनर कौन है। इसके बाद आती है इसकी फाइल साइज, कितनी इसकी फाइल साइज है वो दिखेगा। उसके बाद आपको और क्या दिखेगा, इसमें ये इस कमांड से डेट और टाइम दिखेगा और आपको डायरेक्टरी और फाइल नेम ये भी आपको दिखेंगे। इस कमांड के थ्रू आपको ये इतने सारी चीज़ें आपको दिखेंगी। नेक्स्ट चलते हैं, आपको एक example के थ्रू देखते हैं कि L S minus of A L अगर यूज़ करते हैं। देखिए यहाँ पर ऑलरेडी मैंने यहाँ पर बताया था कि डायरेक्ट ये आपको दिखेगा, परमिशन है ये, जो परमिशन में आपका क्या आता है, एक आता है एक्सेस परमिशन, इसको कहते हैं यूज़र ग्रुप कहते हैं इसे। ये जो एन बाई हंड्रेड जो है इसे ओनर ऑफ द फाइल, इसको ओनर कहते हैं इसको। ये जो 22 आपको दिख रही है ये इसकी हार्ड लिंक है, ठीक है। और ये जो आपकी आप दिख रहे हैं 4096 जो आप दिख रहे हैं ये इसकी फाइल की साइज है, ये कितनी एमबी की है ये आपको यहाँ से दिखती है। ये आपकी डेट एंड टाइम है, डेट और टाइम आपको दिख रही है। और इसके बाद जो है ये ब्लश जो हिस्ट्री दिख रही है ये directory और फाइल का नाम दिख रही है। आशा करता हूँ ये चीज़ आपको क्लियर हुआ है कि आ, कि ये कैसे काम करती है L S minus of A L, ठीक है। नेक्स्ट कमांड की ओर चलते हैं। नेक्स्ट कमांड है आपकी hidden file. List of hidden files को अगर आपको कंप्यूटर के अंदर अगर कोई भी हिडन फाइल है उसे अगर आपको देखना है तो उसके लिए आपको एक कमांड यूज करनी पड़ती है जो कि है L S minus of A. L S minus of A क्या करता है, लिस्ट ऑफ, इसका मतलब होता है एल, एल एस जो लिस्ट और माइनस ए मतलब ये हिडन फाइल्स को ये शो करती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ए, कोई भी directory है जो भी स्टार्ट, स्टार्ट होती है वो सारे डॉट फाइल से उसके पहले डॉट होती है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि अगर वो डॉट फाइल उसके पहले दिया हुआ है तो वो directory या फिर फाइल है, उसका फाइल और अगर directory है वो स्टार्टिंग विथ डॉट फाइल से होती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डॉट लोकल दिया हुआ है, dot mission minus of control यहाँ पर दिया हुआ है, जैसे आप यहाँ पर डॉट प्रोफाइल दिया हुआ है, ये सारे directory हो सकते हैं या फिर फाइल हो सकती है। तो आप यहाँ पर समझ रहे हैं कि L S minus of A अगर यूज़ करते हैं तो जितने भी आपके यहाँ पर हिडन फाइल्स हैं वो सारे चीज़ें यहाँ पर आपको शो करेंगी। आशा करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आई है। नेक्स्ट आपके कमांड की ओर चलते हैं। अगर कोई भी फाइल को अगर क्रिएट करना है या फिर अगर देखना है तो उसके लिए क्या करेंगे, cat file, cat greater than file name, उसके बाद आती है ऐड कंटेंट, उसके बाद आपको प्रेस करना पड़ता है कंट्रोल प्लस डी। अगर कंट्रोल प्लस डी करेंगे तो फिर आपको कमांड प्रॉम्प्ट में फिर से आने का मौका मिलेगा, इस जगह पे आने का मौका मिलेगा। क्रिएट का फाइल कैसे क्रिएट करेंगे, फाइल यहाँ से आप देख सकते हैं कैट कमांड यूज करेंगे, यहाँ पर कैट लिखेंगे, स्पेस देके एंगल ब्रैकेट खोलेंगे, उसके बाद कोई भी एक फाइल का नेम दे देंगे, जो भी फाइल का नेम दे देंगे उसके बाद एंटर जब भी करेंगे तो ये जैसे आपका कंटेंट एंटर कर दिया आपने तो यहाँ पर आपका कंट्रोल डी करके एग्जिट कर सकते हैं। और अगर आपको एग्जिट करना है तो कंट्रोल प्लस डी करने से एग्जिट होता है, आपका यहाँ पर फाइल क्रिएट हो जाएगा आपके मतलब कंप्यूटर में। नेक्स्ट अगर आप देखते हैं कि ये जो कैट फाइल है आप इससे क्या-क्या देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो कैट अगर सिंपल कैट लिख के अगर वही जो आप फाइल नेम बनाए थे अगर उस फाइल नेम को लिखते हैं तो यहाँ पर आपको दिखेगा this is a simple one, ये चीज़ आप उसके अंदर जो भी है वो आपको दिखेगा। अगर आपको दूसरे उसका फाइल अगर देखना है तो कैट स्पेस उसके अंदर अगर फाइल बनाना है तो ग्रेटर देन फिर सैंपल टू अगर नाम यहाँ पर दिए सिंपल टू, तो यहाँ पर दूसरी यहाँ पर फाइल क्रिएट हो जाएगा। तो फाइल कैसे क्रिएट करना है ये आप मतलब जान गए कि कैट यहाँ पर एक फाइल नेम या फिर दो फाइल नेम, इस फाइल वन और फाइल टू अगर लिखते हैं, उसके बाद ग्रेटर नेम दे के यहाँ पर न्यू फाइल अगर नेम देते हैं तो third file file automatically second file के अंदर ये क्रिएट हो जाएगी। ये चीज़ समझ में आया कि मतलब एक साथ हम लोग दो फाइल के अंदर हम लोग डायरेक्टली हम लोग थर्ड फाइल को क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट कमांड की ओर। नेक्स्ट कमांड में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये कंबाइन सैंपल वन और टू, मतलब कैसे से एक साथ हम लोग दोनों को देख सकते हैं। दोनों को कैसे देखेंगे, कैट सैंपल वन और सैंपल टू जो आपका जो फाइल थी और यहाँ पर थर्ड नंबर जो सैंपल हमने बनाया था उसको हम लोग देख सकते हैं। जैसे कैट अगर सैंपल अगर देखेंगे तो फिर ये दोनों चीज़ें आपको शो करेगी कि दोनों ये जो फाइल है वो आपको दिखेगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, यहाँ पर देखिए R M, R M command क्या होता है। आर एम कमांड जो होता है ये रिमूव करने के लिए या फिर डिलीट करने के लिए। कोई भी फाइल आप डायरेक्टली आप कमांड के थ्रू डिलीट भी कर सकते हैं, सिस्टम से रिमूव कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, अगर मान लेते हैं यहाँ पर एल एस यूज़ किया हुआ है तो यहाँ पर रिमूव करने के लिए देखिए रिमूव द फाइल सैंपल अगर करते हैं तो फिर यहाँ पर देखिए आर एम सैंपल वन यहाँ पर अगर करते हैं तो फिर आर एम यहाँ पर आपको दिखेगा और आर एम क्या करता है, ये जो सैंपल वन है जो आपको दिख रहा है यहाँ पर रेड कलर की, ये देखिए रिमूव हो चुकी है। नेक्स्ट यहाँ पर जो देखिए अगर आप एल एस करेंगे, पहला एल एस करने से आपको जितने भी directory है यहाँ पर दिखेगा। आपका जो मतलब फाइल बना हुआ आर एम लिख के अगर वही फाइल का नाम अगर यहाँ पर दे दिए, देखिए यहाँ पर और वो पहला जो सैंपल वन था यहाँ पर नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, आपका जो फाइल है वो डिलीट हो चुकी है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर मूविंग और रीनेमिंग ऑफ फाइल, मूविंग कैसे करते हैं और रीनेम कैसे करते हैं, मूविंग ऑफ फाइल और न्यू फाइल लोकेशन कैसे यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर सपोज मतलब आप ये अगर सैंपल टू का जो मतलब फाइल ऑलरेडी बना हुआ है, इस ये चीज़ कहाँ पर लोकेशन है, होम, ये जो है नाम दिया हुआ है, डॉक्यूमेंट दिया हुआ है, जो ये इसका पाथ है उसके अंदर ये, ये चीज़ आपका बनाया हुआ है। तो ये चीज़ अगर, अगर आपको देखना है तो फिर आप क्या करेंगे, अगर आपको वो चीज़ अगर देखना है तो आप लोग क्या करेंगे कि मूव कमांड का यूज़ करेंगे। तो मूव कमांड क्या होता है, कब यूज़ होगा, ये जब सुपर परमिशन आपके पास होगा। करंटली ये चीज़ यूज़ करने के लिए आपको सुपर यहाँ पर हो सकता है कभी कभार आपको एरर भी आ सकता है, बट यहाँ पर अगर आपके पास सुपर कमांड की अगर एक्सेस आपके पास है तो परमिशन कभी कभार डिनाइड आपको दिखाएगा, कभी कभार नहीं भी दिखा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, सूडो कमांड यूज़ कर सकते हैं। Sudo command you will get to execute. यहाँ पर आप सूडो कमांड क्या करता है, कोई भी कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो सूडो यहाँ पर आप देख सकते हैं, sudo program allow regular user to run program with the security privilege with the super user और रूट। ये सूडो क्या करता है, रूट और सुपर यूजर का आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। आप अगर यहाँ पर सूडो कमांड लिख के अगर आप एमबी लिखते हैं, मूव करते हैं, तो फिर आपको ये परमिशन डिनाइड नहीं बोलेगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं आगे। सूडो कमांड क्या करता है, ये पासवर्ड से ऑथेंटिकेट किया जाता है। जो आप एक बार आप, आप अगर कोई भी चीज़ को डिलीट करेंगे तो आपको ये आपसे एक परमिशन मांगेगा कि आप पासवर्ड दीजिए, आपका जो कंप्यूटर की जो पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको देने बोलेगा, तभी वो डिलीट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो और ये जो पासवर्ड होती है ये आपको दिखती नहीं है, क्योंकि लिनक्स में जो पासवर्ड होती है वो इनविजिबल होती है, जो आपको शो नहीं करती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो example मैं दिया हूँ sudo M B sample two, मतलब ये मूव हो रही है। सूडो का मतलब वो होता है कि आपको परमिशन दे रही है, और यहाँ पर आपको क्या देना है, सूडो पासवर्ड फॉर जो आपका कंप्यूटर है, और उसके बाद ये पासवर्ड देनी है। Then आपका ये एंटर प्रेस करेंगे तो आपका वो जो फाइल है मूव कर जाएगा जहाँ से आप मूव कराना चाहते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं, इसके बाद रीनेमिंग ऑफ फाइल। रीनेम कैसे किया जाता है, रीनेम अगर करना है तो फिर हम लोग क्या करेंगे, एम बी टेस्ट वन, जैसे टेस्ट यहाँ पर दिया हुआ है ऑलरेडी, ये फाइल एग्जिस्टिंग फाइल है और यहाँ पर टेस्ट वन दे दिए, तो यहाँ पर देखिए ये टेस्ट वन हो गई। तो बाय डिफॉल्ट ये जो पासवर्ड है यहाँ पर आप एम वी के जरिए यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं, जो टेस्ट है उसको टेस्ट वन के थ्रू चेंज कर दिए, न्यू, न्यू नेम देके। यहाँ पर आपको और दूसरी कुछ कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। आगे नेक्स्ट आप लोग देखेंगे कि कुछ example of command, command कि कैसे वो सब काम करती है। पहला है एल एस, जो मैंने आप लोग को एक्सप्लेन किया, लिस्ट ऑफ directory उससे हम लोग देख सकते हैं। L S minus of R उससे सब directory देख सकते हैं। L S minus of A जो कि हिडन फाइल को हम लोग देख सकते हैं, सारे हिडन फाइल्स कंप्यूटर की। L S minus of L जो कि डायरेक्टरीज और इंफॉर्मेशन और डिटेल्स, हम परमिशन, साइज, ओनर, ये सारी चीज़ें हम लोग देख सकते हैं। कैट ग्रेटर देन और फाइल नेम जो होती है इससे न्यू फाइल क्रिएट कर सकते हैं। कैट फाइल नेम जो होता है इससे डिस्प्ले करते हैं फाइल कंटेंट को। कैट उसके बाद फाइल वन, फाइल टू और ग्रेटर देन फाइल थ्री जो देते हैं, ये यहाँ पर न्यू फाइल को क्रिएट करने के लिए कि ये दो फोल्डर के अंदर तीसरा फोल्डर कैसे आप बनाएंगे। इसके बाद आप, आपका आता है फाइल और न्यू पाथ। न्यू पाथ कैसे आएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे आपका पाथ जो है वो मूव कर सकता है। इसके बाद आती है एम बी करके फाइल नेम और न्यू फाइल नेम करके रीनेम कैसे कर सकते हैं। तो आपका ये सारे कमांड्स हो गए, जो भी मैंने यहाँ पर कमांड लिखे हैं आपको एज it is आपको टाइप करनी है तो फिर आपका काम करेगा, नहीं तो कहीं पर आपका एरर भी आ सकती है। तो ये जितने भी कमांड्स है ये केस सेंसिटिव है, तो ये ध्यान आप लोग रखिएगा कि इसे स्मॉल में ही रखने का कोशिश कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि और और कितना कितना कमांड्स आते हैं लिनक्स में। एक आती है सूडो, जो कि आपको क्या कर देती है, एक प्रिविलेज देती है सुपर यूजर और रूट में आपको काम करने के लिए। जो रूट क्या होता है, एक कंप्यूटर की मतलब कर्नल में वो डायरेक्ट वो कमांड पुश करते हैं, तो इसीलिए इसका जो प्रिविलेज होता है वो सुपर यूजर का होता है। इसके बाद आती है आपका नेक्स्ट कमांड जो है आर एम फाइल नेम, जो कि डिलीट करने के लिए होता है। इसके बाद मेन कमांड जो कि आपको इन्फॉर्मेशन देती है कमांड के बारे में। इसके बाद आती है हिस्ट्री, अगर लिखेंगे तो आपको जितने भी पास जितने आपने कमांड टाइप किए हैं टर्मिनल में वो सारे शो करते हैं इस कमांड से। इसके बाद नेक्स्ट आती है क्लियर कमांड, इससे टर्मिनल में जितने भी आपने लिखा हुआ है वो सबको क्लियर कर देती है। एम के डी जो directory नेम होता है, इससे क्या होता है, न्यू आपके directory और आपका स्पेसिफाइड जो पाथ है वो आपको बताती है। R M D I R जो होता है इसका मतलब होता है रिमूव directory, डिलीट, इससे ये जो कमांड है इससे डिलीट कर सकते हैं directory को। इसके बाद आती है आपकी एम वी जो कि आता है आपका रीनेम ए directory, रीनेम करते हैं। इसके बाद आती है जो P R minus of X, ये आपको क्या करता है, फाइल को एक्स कॉलम में आपको दिखेगा। ये P R minus of H जो होता है ये क्या करती है, फाइल का हेडर को बताता है कि इसका हेडर क्या है। P R minus of N जो होता है डिनोट करता है जो लाइन ऑफ नंबर, वो नंबर को यहाँ पर डिनोट दिखाता है आपको। I P minus of N C जो होता है ये प्रिंट करने के लिए कॉपीज फाइल की, जो आपकी फाइल है उसको कॉपी करने के लिए। I P minus of D और I P minus of C ये स्पेसिफिक, अ, आपका प्रिंटर का जो नाम है वो देखने के लिए यहाँ पर मिलता है। नेक्स्ट जो A P T minus of get जो कमांड है, ये कमांड क्या होता है, कोई भी कम, कोई भी आपका पैकेज हो, अगर आपके लिनक्स में अगर आपको इंस्टॉल करना है तो इसके थ्रू आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर मेल करना है अगर सब, वो तो फिर आप लोग क्या करें, मेल माइनस ऑफ एस, जिसके थ्रू आप लोग कमांड के थ्रू मेल सेंड कर सकते हैं। जैसे आपका सब्जेक्ट हो गया माइनस सी, सी सी हो गया एड्रेस, माइनस बी, ये हो गया आपको बी सी सी के लिए, एड्रेस जो हो गया ये आपके एड्रेस के लिए जो आपके मेल में होती है। इसके बाद आती है मेल माइनस ऑफ एस जो सब्जेक्ट आती है, इसके बाद आपका एड्रेस आती है, और आपका जो लेस देन फाइल नेम है वो क्या करता है, ये अगर टाइप करते हैं तो फिर आपको मेल आप इससे डायरेक्ट अटैच करके मेल के साथ कोई भी फाइल को अटैच करके बोल सकते हैं। ठीक है, आशा करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ रही है। नेक्स्ट चलता हूँ, ये आपको कंप्लीट मैंने सारी चीज़ें मैंने बता दी कि बेसिक जितने भी कमांड्स है लिनक्स की वो सारी चीज़ें आपको बताई है मैंने। और अगर आपको कहीं पे भी दिक्कत होती है तो प्लीज़ कमेंट करिए, शेयर करिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please subscribe and like. Thank you all of you.